तोम सोने लग रहे हो यह और पढ़ा है यार, यह तोपिक एकदम सुरुवाद से है. और बता, मैंने क्या क्या पढ़ाया? हुआ है पहले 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 पहला क्या पढ़ाया है इलेक्ट्रोकमिस्टी की कि देफिनिशन हाँ अंब इसकी डेफिनिशन से इस एक पांग को कि क्यमिकल एक हैं था जितरी गॉस्ट कर वह था है कि क्विर्य पीर येस तो सेल कितने पकार किया होते है फिर कौन कौन सी और उसके भाद हम आगे बात करें तो गेलवनिक सेल क्या होती है जो एलेक्टिकल एनरजी को और कन वरे नरजी उसकार्टिक्त निल्ग będę और इलेक्टुलाय्टिक सेल ठीक है दूसरा अब मुझे बताओ क्या करते है spontaneous कौन सी होती है इन दोरों cell में से galvanic cell spontaneous है और electrolytic cell non spontaneous है spontaneous होगी तो delta G की value कैसी होगी negative और non spontaneous होगी तो delta G की value कैसी होगी positive ठीक है आगे और बताब मुझे sign convention में anode कैसा होता है yes L for left side में लिया जाएगा O for oxidation होगा A for anode N for negative इसका जो anode होगा वो negatively charge होगा oxidation और ox process होगी और left side में हो रहा होगा ठीक है yes cathode हो रहा हो ठीक है आगे आगे बोदो चलो आगे बोड़ो अब galvanic cell दो प्रकार की इसको एक्जामपल का है Daniel cell तो Daniel cell दो प्रकार की बोली हुई है अब गेल्बनिक cell को पहले हमने दो प्रकार से बोला है एक electrochemical cell और concentrated cell या concentration cell galvanic cell में electrochemical cell क्या चीज है इसके अंदर जैसे Daniel cell के अंदर होता है driving force spontaneous है उसके अंदर भी होता है लेकिन dilution के कारण होता है इसके अंदर है Daniel cell उसके बार हमने डेनिल सेल को पढ़ा Daniel cell दो प्रकार की थी एक single compartment और एक double compartment single में क्या किया था copper solipend में क्या डाला था zinc collector अब कैसे आ रहा सौझ में अब थोरी दिर पर ने नीद आ रही थी interest लेना है तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें तरफ नहीं देख रहा हूं सबकी तरफ देखता हूं बेसी तुम्हें न मास्टर बन का हूं मैं बहुत देर से रुखवाना चाहरा थे पर बन की यारे topic पूरा कर लो हाँ